हाँ जी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय, हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों, HSSC या हरियाणा CET के फॉर्म भरे जा रहे हैं और अभी हाल ही में HSSC की तरफ से अपडेट आई है कि आपको फोटो अपडेट करना है। इनके कुछ नए इंस्ट्रक्शन आए हुए हैं, वो फॉलो करके फिर आपको क्या है, फॉर्म को कंप्लीट करना है। तो मैंने कल वीडियो डाली थी कि किन लोगों को वो जरूरी है, किन लोगों को बिना अपडेट करे भी काम चल जाएगा। यदि आपका फोटो स्क्वायर में फिट आया हुआ है, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, जो फोटो का बॉक्स या कॉलम बना रखा है वहां पे फिट आया हुआ है और वो ब्लर वगैरह नहीं है, तो आपको अपडेट करने की जरूरत नहीं है। उसमें व्हाइट बैकग्राउंड देना, इन चीजों की कोई जरूरत नहीं है। तो मैं अब आपको यहाँ पे फोटो कैसे अपडेट करना है, चेंज करना है। देखिए, यदि आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप अपडेट कर लीजिए, टाइम अभी आपके पास। लेकिन कुछ बच्चों के मैसेज आए थे कि ताऊ जी फोटो अपडेट नहीं हो रही है, तो वो फोटो यहाँ पे अब ठीक करने की कोशिश करेंगे। साथ में ही आ, मोबाइल नंबर भी चेंज करना है जी, और एक नो जॉब का, हाँ नो जॉब वाले ऑप्शन पे हम बात करेंगे। तो चलते हैं जी। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, एक जरूरी इंफॉर्मेशन और दे देता हूं। हर शनिवार को हमारा CET का ऑफलाइन टेस्ट होता है, हर शनिवार को, ठीक है। पिचानवे नंबर का HSSC national testing agency exam लेगी CET का, हम भी पिचानवे नंबर का लेते हैं। एनटीए भी आपका जो टेस्ट है या पेपर है वो ऑफलाइन लेगी, हम भी ऑफलाइन लेते हैं, ठीक है। तो यदि आप टेस्ट देना चाहते हैं, अपनी तैयारी को परखना चाहते हैं, तो आप KTDT online education app पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जी, अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे सर्च करना है वन टाइम रजिस्ट्रेशन हरियाणा अपने गूगल में। तो यहाँ पे सबसे पहले ही वेबसाइट है वो CET का पोर्टल ही है। यदि आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपना मोबाइल नंबर है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमें अपना मोबाइल नंबर चेंज नहीं करना, बल्कि अब इस वीडियो में हम फोटो चेंज करने की कोशिश करेंगे। बताइए भाई, मोबाइल नंबर क्या दिया है फॉर्म में? नब्बे चौंतीस सैंतीस पंद्रह इक्यावन। उसके बाद में एक कैप्चा कोड डालना है जी, तो चार एफ एक्स थ्री C C zero, क्या है, ठीक है ना जी। उसके बाद में लॉगिन पे क्लिक करना है। ओटीपी चला गया उस नंबर पे जो हमने अभी डाला था कैंडिडेट के मोबाइल पे। ओटीपी डालते हैं eight two six zero six zero and submit के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों यदि आपने फॉर्म भर रखा है, इस तरीके से आपका पोर्टल ओपन होता है। कुछ बच्चों को मैसेज आए थे कि ताऊ जी कैसे ओपन होता है, वो डायरेक्ट हमें कहाँ पे लेके जाता है, मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ले जाता है। लेकिन यहाँ पे सबमिट खाया हुआ है, हो सकता है कुछ गड़बड़ हो इसके फॉर्म में, अभी देखते हैं। सबसे पहले इसका एप्लीकेशन फॉर्म देखते हैं क्या कुछ कर रखा है इसने। यहाँ पे फोटो देखिए, ये फोटो लगा रखा है यहाँ पे, ठीक है। अरुण यहाँ पे हो गया साइन, और इसका जो तेईस नंबर कॉलम है वो भी इसने यस कर रखा है। फीस भी इसकी पेड है सत्रह तीन दो हजार इक्कीस को। बस इसका क्या है, फोटो चेंज करना हमें, और जो परिवार में नौकरी है या नहीं है उस ऑप्शन के ऊपर हम काम करेंगे। तो फोटो मैंने आपको बताया था स्टेप नंबर फोर में है, और जनरेट अपडेट रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। Generate update request step number चार यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप अपना मैसेज दोगे कि मैं फोटो चेंज करना चाहता हूं। ये मैंने क्या लिख दिया पता आपको, कि मैं मेरा फोटो चेंज करना चाहता हूं, लेकिन ये लैंग्वेज अलग है, आपको समझ नहीं आएगी, ठीक है। और सेव रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहां पर देखिए, your application form has been reopened for updation for next three days. तो तीन दिन के लिए हमारा जो फॉर्म है जिसके लिए हमने एडिट की रिक्वेस्ट डाली है, वो स्टेप पूरा फॉर्म ओपन नहीं किया हमने, केवल स्टेप फोर में जो चीजें हैं उसको एडिट करने की रिक्वेस्ट डाली थी और वो हमारी ओपन हो गई है। अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करेंगे, स्टेप फोर के ऊपर जाने की कोशिश करेंगे।
ठीक है। और जो हिदायतें दे रखी है फोटो को चेंज करने के लिए वो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने इसकी वीडियो अलग से डाल रखी है। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, यहाँ पे लेटेस्ट फोटो सिलेक्ट करोगे, फाइल सेलेक्ट करोगे, आपका फोटो देखिए ये नया फोटो यहाँ पे, इसको क्लिक करोगे, ओपन पे क्लिक करोगे और ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करोगे। जैसे ही आप ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करोगे, प्रोसेसिंग चल रही है आपकी यहाँ पे, ये देखिए आपका जो नया फोटो है वो आ गया है। क्यों जी, नया है ना ये, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, अभी फोटो तो चेंज हो गया, यदि आपको साइन भी चेंज करने हैं तो साइन भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे को साइन चेंज नहीं करने, यहाँ पे मैं सबमिट करूंगा, सेव ड्राफ्ट के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, candidate detail saved successfully, close. ठीक है जी, क्लोज पे एक बार क्लिक करते हैं, वापस प्रिंट आउट की कमांड देके देखेंगे कि क्या मामला हुआ है क्या नहीं हुआ। तो अब हम वापस चलते हैं, एक बार हम सिक्स स्टेप पे चलते हैं। Please complete all five steps. तो हमें एक एक करके क्या करना पड़ेगा, यह हो गया, उसके बाद में step four, save draft, saved successfully, हो गया, ये आ गया। अब प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कैंडिडेट का नया फोटो है वो आ गया, आपका सिग्नेचर पुराने, पुराने वाले हैं, ठीक है। इस तरीके से क्या कर सकते हो आप, आप अपना जो फोटो है अपडेट है वो कर सकते हैं, ठीक है। और क्या करना है, अभी मेरे को इसका एक ऑप्शन और चेंज करना है, परिवार में नौकरी है या नहीं है वो ऑप्शन चेंज करना है। हाँ।
तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमें परिवार में नौकरी है या नहीं है, वो ऑप्शन चेंज करना है। पहले इस कैंडिडेट ने क्या कर रखा है, यस कर रखा है कि परिवार में नहीं, नो कर रखा है कि मेरे को बेनिफिट लेना है, परिवार में नौकरी नहीं है। और कैंडिडेट ने इसलिए ये डाला था, इसलिए बेनिफिट लेने की सोची थी क्योंकि जो CET हेल्प डेस्क है वो बताता है कि फैमिली आईडी के बेस पे हमारा डाटा उठेगा कि परिवार में जॉब है या नहीं है। तो इनके पापा है, पहले गवर्नमेंट जॉब में थे, वो एक्सपायर हो गए, लेकिन फैमिली आईडी में नाम नहीं था, इसलिए इन्होंने क्या किया, नंबर लेने के लिए क्या कर दिया, क्लेम कर दिया। अब सरकार ने बोला कि फैमिली आईडी अलग हो ना हो, आपके पापा हमेशा ही काउंट हो गए, आपके मम्मी पापा हमेशा ही काउंट हो गए। तो अब ये क्या करना चाहता है, वो नंबर नहीं लेना चाहता है और ऐसा दिखाना चाहता है कि परिवार में जॉब है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो हम इनको यहां से हटा दिया, यहां से चलते हैं, इसको भी हटा देते हैं, ये वापस आ गया भाई। और वो नो जॉब वाला ऑप्शन हमारा स्टेप फाइव में है शायद। देखिए परिवार में जॉब नहीं है, लेकिन अब इसको क्या करना है कि परिवार में जॉब है, तो हमें स्टेप फाइव को एडिट करना है। जनरेट अपडेट रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और स्टेप नंबर पांच यहाँ पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे आपको लिखना है अपनी प्रॉब्लम, क्यों आप चेंज करना चाहते हो। मैं अपने सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया को चेंज करना चाहता हूं, ठीक है। ये मैंने वही लिखा है, मैं मेरे सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया को चेंज करना चाहता हूं, लेकिन ये लैंग्वेज दूसरी है, आपको समझ नहीं आएगी, ठीक है। और सेव रिक्वेस्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे, तीन दिन के लिए दोबारा से मेरा फॉर्म है वो रीओपन हो गया है। अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करेंगे और स्टेप नंबर पांच पे हम डायरेक्ट चलेंगे, स्टेप नंबर पांच पे, ठीक है। और यहाँ पे पूछ रहा है परिवार में जॉब है या नहीं है, तो मेरे को यहाँ पे क्या करना है, देखिए ओपन हो गया हमारा ऑप्शन ये, मैं इसको यस करूंगा, ठीक है। उसके बाद में पूछ रहा है कि किस गवर्नमेंट के अंदर आपके पापा जॉब में, तो Haryana state, employment status currently serving, ठीक है जी। उसके बाद में एम्प्लॉय कोड है तो डाल दीजिए, डेट ऑफ ज्वाइनिंग है तो डाल दीजिए, रिटायरमेंट ऑर्गेनाइजेशन टाइप डालना है डायरेक्ट हमें, ऑर्गेनाइजेशन टाइप बोर्ड है, डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन क्या है जी, ठीक है जी। ऑर्गेनाइजेशन नेम तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं जो भी है आपका, ओके। और पद का नाम क्या लिखना है जी।
ठीक है जी, लिख दिया भाई। ये तीन चीज आपको जरूरी है, एक तो आपका स्टेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट का, किस गवर्नमेंट के तहत काम कर रहे हो, और करंटली सर्विंग है, रिटायर्ड विद पेंशन है या विदाउट पेंशन है, ठीक है, वो चीज लिखनी है। पद का नाम, डिपार्टमेंट है बोर्ड आपका वो, और आपका ऑर्गेनाइजेशन का नाम, ठीक है। उसके बाद में हमें नीचे आना है, नीचे आना है, नीचे आना है, एंड आफ्टर दैट इसको हमें एक्सेप्ट करना है और सेव ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक करना है। देखते हैं जी क्या होता है। कैंडिडेट डिटेल सेव्ड सक्सेसफुली। तो भाई परिवार में जो जॉब और नो जॉब का ऑप्शन था वो भी मैंने आपको यहाँ पे बदल के दिखा दिया है, आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, हम दोबारा प्रिंट एप्लीकेशन की कमांड देंगे और यहाँ पे देखिए फोटो भी नया आ गया है और शायद नो जॉब वाला ऑप्शन यहाँ पे अब दिखा देगा कि परिवार में जॉब है या नहीं है। ये रहा एनी पर्सन फ्रॉम, ये तो यहाँ पे यस आ गया कि परिवार में जॉब है। क्लियर है। इस तरीके से क्या कर सकते हो आप, अपना फोटो भी चेंज कर सकते हो, सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया है वो भी आप चेंज कर सकते हैं। अब मुझे एक चीज देखनी थी, लेकिन अब देखूं कैसे। मैं यहाँ पे चलता हूं एक बार, कहाँ पे चलता हूं, वापिस यहाँ पे आता हूं और अपलोड रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट के ऊपर मैं क्लिक करने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे एक नो जॉब का ऑप्शन है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। चलो मैं इसको अलग एक अलग वीडियो में बताऊंगा आपको, ठीक है, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये टॉपिक अलग है इस चीज़ को समझाने का, वो मैं बाद में आपको समझाऊंगा। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, और यदि अब भी कोई दिक्कत है इन दोनों चीज़ों चीज़ों को लेके तो आप मुझे मैसेज या व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप किसी भी तरीके से बातचीत मुझसे कर सकते हैं। और आपने चैनल को SUBSCRIBE करके रखा होगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।